Hello everyone, welcome to my channel. I am Neha Narang. तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज जो है हम राष्ट्रीय गान के बारे में जानेंगे। राष्ट्रीय गान के बारे में हम जो है डिटेल से आज जानेंगे कि इसका, इसकी रचना किन्होंने की और कैसे जो है राष्ट्रीय गान जो है लागू किया गया। तो आइए स्टार्ट करते हैं। राष्ट्रीय गान की जो रचना की थी वो ravindernathtagore जी ने की थी। सबसे पहले जब ये गाया गया तो 27 दिसंबर 1911 में गाया गया और कहाँ गाया गया था? कोलकाता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन में। राष्ट्रीय गान जो है सबसे पहले जो है बंगाली भाषा में लिखा गया था और ravindernathtagore ने एक कविता लिखी थी जिसमें 5 पद थे और पहले पद को ही राष्ट्रीय गान के रूप में जो है लिया गया। राष्ट्रीय गान में आपके टोटल 5 पद होते हैं। अ, सिर्फ पहला ही पद जो है हम गाते हैं। सुभाष चंद्र बोस के निवेदन पर आबिद अली ने इसका जो है हिंदी और उर्दू में रूपांतरण किया था। तो हिंदी में रूपांतरण करने वाले थे आबिद अली जी, ठीक है। राष्ट्रीय गान की घोषणा कब की गई थी? तो 24 नवंबर 1950 को आज़ाद भारत की संविधान सभा में ये जो घोषणा है की गई थी। 24 जनवरी 1950 को जो है राष्ट्रीय गान गाने की घोषणा की गई थी। 1919 में ravindernathtagore ने आंध्र प्रदेश के बेसेंट थियोसोफिकल कॉलेज में यह गीत पहली बार गाया, जिसके बाद कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन ने इसे मॉर्निंग प्रेयर जो है बना लिया था। 14 अगस्त उन्नीस की रात पहली बार संविधान जब सभा हुई, उसका जब समापन किया गया तो इसी राष्ट्रगान के साथ किया गया। 24 जनवरी 1950 को आधा-, आधिकारिक तौर पर राष्ट्रीय गान को जो है अपनाया गया। इसके बोल एवं धुन जो है स्वयं ravindernathtagore जी ने जो है आंध्र प्रदेश के मदनापल्ली में जो है तैयार की थी। ऐसा माना जाता है कि इस गीत को अंग्रेजी जॉर्ज पंचम की प्रशंसा में जो है लिखा गया, ये भी एक धारणा थी। और उन्नीस सौ उनतालीस में एक पत्र लिखा टैगोर जी ने, जिसमें उन्होंने इस बात को मानने से जो है मना कर दिया था, खारिज कर दिया। ये जो राष्ट्रीय गान बनाया गया तो ये अलैया बिलावल राग में जो है बनाया गया। अलैया बिलावल राग में राष्ट्रीय गान की स्वरलिपि जो है तैयार की गई। राष्ट्रीय गान में आपकी टोटल तेरह पंक्तियां हैं, तेरह लाइन्स हैं। उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में ravindernathtagore ने इस गीत का अंग्रेजी अनुवाद किया, जिसका नाम था the morning song of India, ठीक है। तो इसको जो है शीर्षक दिया था the morning song of India. और ये था आपका राष्ट्रीय गान के बारे में जो है आपको संपूर्ण जानकारी, और राष्ट्रीय गान से हम सब अवेयर ही हैं। तो thank you.